यह वाला पड़ाकाना ममी छोड़ने जारी एक्स्पेरिमेंट करने जारी है तो देखते हैं हम लोग जैसे ही जले वैसे ही तुरंत भागना हुआ से यह तो खत्रा हो सकता है भागाओ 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 कैसे आप सब उमिद करते हैं आप सब अच्छे होंगे और मस्त होंगे तो फिलाल गाइस मैं आज का बलोग अपने खेत से श्टार्ट करता हूँ यानि कि भीटा वाले खेत से श्टार्ट कर रहा हूँ हैपी दिवाली की धेर सारी सुपकामना है आप सभी को क्योंकि आज दिवाली का त्यवार है तो आप सभी को धेर सारी सुपकामना है हैपी दिवाली तो गाई सुबह के 8 बज रहे हैं आप सब देख पारे होंगे सुबर सुबह के न जारे और मैं आ चुका हूँ अपने खेत में गाई जैसा कि खेत में धान कट रहा है फिलाल आप सब देख पारे होंगे तो धान जैसा कि बहुत सारा कट चुका है थोड़ा से बचा है वो आप सब देख बाड़े हो थोड़ा बहुत बचा है और बाकी हर बार भाई मेरे खेत में जो है चुहे लोग नुकसान कर देते हैं थोड़ा बहुत खेत में जैसा कि धान हो चाये गियों वो नुकसान कर दे तो आप सभी को मैं दिखाने कोशिस करूंगा आए देख लीजिए इतना इतना खुगा पुरा निकल चुका है देख सकते हो कि इतना जादा नुकसान करते हैं तो पता नी क्या गलती है भाई हम लोग का कि यहां पर खेतों में पुरा पुरा बील और पुरा पुरा एकदम प थोड़ा से तो हाँ यह भी कल सूबर तक कट जाएगा क्यों आज साम को जो है दिवाली है तो हो सकता है कि न कट पाए साम को क्योंकि साम को दिवाली है तो भाई आज मुझे चलना है फाइनली अपने बाजार मोधा वहां पर थोड़ा मुंबत्ति-उंबत्ति-पडाका- तो थोड़ा बहुत धान काट लेते हैं उसके बाद फाइनली चलते हैं घर तो घर चलने के बाद नहां दोकर फ्रेस हो जाएंगे उसके बाद चलेंगे फाइनली मौधा तो आप सभी को वहां का सीन पूरा पूरा दिखाने वाले हैं तो आज की यह ब्लोग जो है काफी इ फिनिस करेंगे तो है गाईज जैसा कि मैं धान काटके घर पे आ चुका हूं और घर पे काफी अच्छा से साफ सफाई भी हो रहा है तो आप तुभी को दिखा देता हूं तो भाई यहां पर देख सकते हो काफी अच्छा से साफ सफाई गर के हो रहा है हमारे देको भाई उध लोग चल्लाइत है तो चलो आपर चल्ते हैं जल्सा कि हम लग चल ले तो इस बाइक से चल्ले वाले एक्टिपा से तो यहां पर बाबा भी रेडि हो चुके हैं तो चलेंगे हम लोग मौदा मार्केट तो चलो चलते हैं वहां के आप सभी को नजारा दिखाते हैं भाई हुआ हुआ हैare पहाद है यह जाल यदियाम और इना? यदियाम और इना? ओनो! यदियाम तो बांद पलाए? तो फिलाल गाईज हम लोग समानों मान ले चुके हैं मौदा से तो हाँ आप चलते हैं भाई घर जो फिलालम आदे से आ चुके हैं सारा समान ले के तो हाँ साम के छे बच चुके हैं तो बाए आज पुरा घर का अच्छे से साब सफाई वो चुका है क्योंकि आज है पुरा दिवाली आपसे भी को दिखाएंगे अच्छे से कि कहां भाई कैसा सजाने के बाद लग रहा है तो घाईजे एक घर का पुरा सफाई और यह रंगोली बन चुका है घर में तो घर के आंगर में यह है रंगोली तो रंगोली का कुछ डिजाइन इस प्रकार से है तो आप लोग देख लिजी और ब्लोग काफी सीम पहले है आज का जैसा कि अंदेरा ओचुका है और अब हम लोग दिया को अच्छे से हर जगह पे रखते हैं तो अमारी आज ही यहाँ पर तैयारी कर रही है दिया हुआ हमें तेलों डाल लही है अब इसको जलाएगी जलाने के बाद इसका पूजा करेगी अच्छे से उसको फिर जगए जगए पे रखना होगा तो चलो भाई इसका हम देख लेते हैं पूजा भी हम भी कर लेते हैं उसके बाद जो है यहाँ पर देख सकते हो तो हमारी आजी जो है यहाँ पर तेल वेल का इंतिजाम कर रही है तो भाई तयारी हो रही है अच्छे से अब उसमें दिये में तेल वेल नहीं डाला गया है तो डाला जा रहा है उसके बाद रखना है भाई और हां अंधेरा हो चुका है तो भाई जैसा की अंधेरा तो हो चुका है अब आजी अमारी जलाएगी दिया पूजा करेगी उसके बाद रखना है तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी मम्य पूजा करेगी तो आप सभी को दिखाएंगे अगन में आगन में रखके सब कुछ पूजा होता है तो इसमें से निकाल लिया हूँ मैं माचीस दिया जलाने के लिए अब दे देता हूँ मम्य को तो मम्य अब जलाएगी पूजा होगा अच्छे से गर में यहाँ दुहार के यहाँ चोखन पाजु के जो है रंगोली और आपर दिया को हमने जला दिया है च्छत पे अब नीचे रसीन आप सभी को दिखाने वाले हैं तो यह तो च्छत पे मैंने जला दिया मैंने जला के पूजा किया च्छत पे बाकी यहाँ पर मेरी याजी जो है पूजा कर रही है तो पूजा करने के बाद मैं भी थोड़ा नीचे भी कर लूँगा उसके बाद जो है धीया को लगाएंगे जबें जबें पे तो हमारी आजी जैसा की फूजा कर चुकी है यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे जो है फुल जैरी को जला रहे हैं तो गाईज यहाँ पर पुंचल और यहाँ पर बहुत सारे बच्चे जो की खेल ले हैं तो गाईज जैसा की हमने यहां पर देव जला दिया है हलाकि छोटे छोटे बच्चे जो है चोछुलिया जला रहे हैं और यहां पर मैंने थोड़ा बहुत यहां पर दिये को लगा दिया है हलाकि यहां पर इस बार जालर उलर नहीं है और दिये भी इस बार कम जलाए है क्योंकि पापा की देथ हो गई क्योंकर इस बार ज्यादा सजाने जाने का कोई प्लाण नहीं था, जालर रोलर का, तो यहाँ पर दिख सकते हो, जो भी है, पिसाब में है, वहाँ पर है, नीम के पास में, यहाँ खेत में, और बाकी हर जगए हैं, और छट पर भी है, चलते हैं, छट पर भी थोड़ा से को आपर मम्मी भी पूजा कर रही है तो चलते हैं चलते दिखा देते हैं तो भाई जैसा कि देख सकते हो हलाकि इस बार हमने ज्याधा तो नहीं दी ये जलाये हैं पर जो भी जलाये हैं तो ठिक ही ठाक है लगबग में तो यहाँ पर देख सकते हो पुरा रख दिया है अब तो और को मैं अपने गाओं का कुछ सीन फ़िए डिवाली मना रहे हैं आप लोग वी दिवाली मना आई हैंग को आज का ब्लोक कई एक कमेंड करना वेडियो को लाइक कर देना और चैनल को पर्स टाइम बातर चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी कोई बीडियो को नौटिफिक्रिक्सन आप तक जा सके अब हुआँ बाकि मैं इस ब्लोक को काफी बडा नहीं करना चाहूंगा तो आप सब देख लिए होंगे इस बाल लाइक चाहिए, लाइक तो कैमरा में फोकस करो कैमरा में फोकस करो कैमरा में पुंचल है, पुंचल सालो यह वाला पड़ाका ना ममी छोड़ने जारी एक्सपेरिमेंट करने जारी है तो देखते हैं हम लोग जैसे ही जले वैसे तुरांत भागना हुआ से यह तो खत्रा हो सकता है भागो, भागो, भागो आफो यह एक जगह नाचाए एक जगह एक जगह एक जगह तक कि मेरी कोई से भी वीडियो का नोटिफिक्सन आप तक जा सके तक कि लिए मिलते हैं किसी नेक्ट ब्लोग में तब तक के लिए भाई भाई